राजिस्थान के बाराच छबड़ा उपखंड एबम तहसील छेत्र के ग्रामपंग चाईतु कड़या नोहर के गाउं बटा वदा उंच्चा में तालाव के पास से में डामर रोड तक आम रास्ता करीवन तीन सो मीटर में बहुत अधिक गहरे गड़े वकी चड़ हो गया है जिसको लेकर जुलाप परिशद सदश्य फूल सिंग मीडा बाड नमबर 18 ने छबड़ा पंचायत समिती प्रधान हरियोम नागर को लिखित में अबगत कराया गया जिस पर प्रधान पंचायत शमिती छबडा ने जल्द से जल्द ग्रेवल डलवा कर गाउं में हो रही समश्याओं के समाधान का आसवासन दिया जिस से फूल सिंग मीडा जुला परिशत सदश्य ने बताया कि बहुत ही जल्द पंचायत समिती प्रधान हरियोम नागर द्वारा दिये गए आसवासन से सभी ग्राम बासी एबम छेत्रवासियों में खुसी की लहर दोड़ पड़ी मेरे निजी गाउं बटाउदा उचा जो कड़ायन और पंचेद में पड़ता है उसमें तालाग के किनारे से में रोल डामर तक लगबख 300 मिटर की दूरी के बीच में आज़ादी के बास साभी तर कोई भी पक्का निर्मान नहीं हुआ है जहां से आम जन रोजाना निकलते हैं बच्चे निकलते हैं सब लोग निकलते हैं सादर निकलते हैं लेकिन वहाँ कीचर बढ़ा हुआ है उसमें आमजन को दुरुगड़नागी इसलिए उस समस्या को लेके मानिय प्रदान साब को मैंने ग्यापन देके अभी वर्तवान में वेकल किलने की मांग को लेके इनको ग्यापन दिया है और मानिय प्रदान साब ने मुझे आज़वसन दिया है कि जल्दी में मेरे इस तरफ परियास होगा उस्से वहाँ गरेवन डलवाने का परियास करें है, फुल जिन के चलते हुए अधिक बड़सा के कारण, जहां पे जो बड़े होएं, तो मैंने इंको आस्वसन दिए है कि मैं बहुत ही जल्दी, उसी दिन में एक दो दिन के अलतारी वहाँ पे इंको घ्रेवन देखते रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर